नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel all exam guide group पर। दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे कहा है, हम आपके लिए लास्ट नाइन मंथ के 500 करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे। तो उसी वीडियो का ये पार्ट नंबर फाइव है। इससे पहले मैं चार पार्ट अपलोड कर चुका हूँ, उन चारों की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दी है, आप उसको भी सॉल्व करके अपने क्वेश्चंस नोट कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आप सभी से कहना चाहूँगा वीडियो अंत तक देखिएगा, सारे क्वेश्चन आने वाले एग्जाम्स की दृष्टि से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन मत छोड़िएगा। हो सकता है जो क्वेश्चन आप छोड़े वही आपके एग्जाम में आ जाए, तो बिल्कुल हर क्वेश्चन को उतनी ही शिद्दत से करिएगा जितने शिद्दत से आप पहले क्वेश्चन को करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको आगे के भी पार्ट्स समय समय पर मिलते रहें। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ऑन जरूर कर लें ध्यान से, जिससे नोटिफिकेशन के थ्रू जब भी मैं प्रैक्टिस सेट पेपर अपलोड करूं आपको तुरंत सबसे पहले मिले और आप रोज अपना टेस्ट देकर अपनी तैयारी को और अच्छा कर सकें। वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ में, अपना कमेंट ज़रूर शेयर करें कि आपको कैसा लगा वीडियो। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। आपका टेस्ट है, आप भी आंसर देने की कोशिश करिएगा, मैं भी आपको आंसर बताऊंगा। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। दिल्ली सरकार द्वारा डीटीसी बसों में मुफ्त यात्रा की योजना को कब से लागू किए जाने की मंजूरी दी गई है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है उनतीस अक्टूबर से डीटीसी बसों में मुफ्त यात्रा की योजना शुरू करने की बात कही गई है। ऑप्शन नंबर उनतीस अक्टूबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। एनआरसी सूची में नाम शामिल ना होने की शिकायत करने के लिए असम में कितने विदेशी न्यायाधिकरण फॉरेनर ट्रिब्यूनल्स बनाए गए हैं? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक हजार। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। तो ये विदेशी न्यायाधिकरण क्या कहलाते हैं? आप वहां पर जाके अगर आपका नाम दर्ज नहीं है एनआरसी रजिस्टर में, तो आप वहां पर जाके अपने दस्तावेज दिखाते हुए अपना नाम जो है दर्ज करवा सकते हैं, जिससे समय रहते नाम दर्ज हो जाएगा तो आपको सरकार की सभी सुविधाएं मिल सकेगी। अन्यथा असम में रहने वाले जो भी प्रवासी होंगे उनके लिए जाना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। संस्कृति और पर्यटन राज्य मंत्री ने कितने राज्यों के पाँच सौ सत्रह स्थानीय निकायों के लिए राष्ट्रीय स्मारक प्राधिकरण हेतु एक एकीकृत अनापत्ति प्रमाण पत्र एनओसी ऑनलाइन आवेदन प्रसंस्करण प्रणाली लॉन्च की है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छह। तो ये है क्या? तो छह राज्य ऐसे हैं जैसे मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, इस प्रकार के छह राज्य ऐसे हैं जहां पर किसी भी प्रकार का स्मारक अगर है, आप उसके बगल में किसी भी प्रकार का इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना चाहते हैं तो आपको सरकार से किसी भी प्रकार की मंजूरी या बात करनी है तो आप इस प्रमाण पत्र के थ्रू ऑनलाइन निवेदन कर सकते हैं या जानकारी ले सकते हैं।
तो इन शॉर्ट सरकार की अपने सभी पुरानी सांस्कृतिक विरासतों को बचाने के लिए एक प्रकार से ये सुविधा है कि आप अगर उसके आसपास कुछ भी करना चाहते हैं तो आप सरकार को पहले बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। निम्न में से विश्व का पहला देश कौन सा है जिसने नाविकों की फेशियल बायोमेट्रिक डेटा का संग्रह कर बायोमेट्रिक नाविक पहचान दस्तावेज जारी किया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, भारत। तो भारत द्वारा ये दस्तावेज इशू करने के कारण विदेश से आने वाले समुद्री मार्गों से किसी भी प्रकार के अवैध घुसपैठ को रोका जाएगा और नाविकों की पहचान करके उनको बाहर के कोई भी अगर नाविक घुसते हैं अवैध तरीके से उनको रोका जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। भारत में पहली बार किस ऐतिहासिक स्मारक के बेबी फीडिंग रूम की सुविधा शुरू की गई है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। चलिए देखते हैं। तो भारत में ताजमहल में पहली बार ऐतिहासिक रूप से बेबी फीडिंग रूम की सुविधा शुरू की गई है। तो नवजात शिशुओं को दूध पिलाने के लिए एक प्रकार से अलग से एसी रूम बनाया गया है। ताजमहल में सबसे पहले ये व्यवस्था शुरू की गई है। तो भारत का पहला ऐतिहासिक स्मारक है ताजमहल, जहां पर बेबी फीडिंग रूम की सुविधा शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये रहा स्क्रीन पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश में 5 सितंबर को आयोजित होने वाले ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की बैठक के लिए मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर रूस। तो रूस के व्लादिवोस्तोक शहर में प्रधानमंत्री जा रहे हैं इस मीटिंग में हिस्सा लेने के लिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है। सभी विदेश दौरे प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति जी के एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आप याद जरूर कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किसे भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा Shaliza Dhami. Option number A, Shaliza Dhami को भारतीय वायुसेना की पहली महिला फ्लाइट कमांडर बनने का गौरव प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। जिनका भी आंसर गलत हो रहा है, अगर आप आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं और आपका आंसर गलत हो रहा है तो आप इनको नोट्स करते जाइएगा, वीडियो को बीच में रोककर आप नोट्स बनाते जाइएगा, आपके लिए ही अच्छे हैं ये क्वेश्चन, आपके आने वाले एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया ये रहा स्क्रीन पर। हिमाचल प्रदेश के किस शहर में पर्यटन स्थल गुलाबा, हिमाचल प्रदेश का एक पर्यटन स्थल है जिसका नाम है गुलाबा, वहां पर 9000 फीट की ऊंचाई पर देश का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक बनाया गया है। बताइए कहां पर स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? मनाली में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए। इससे पर्यटन विभाग के राजस्व में काफी ज्यादा बढ़ोतरी होगी हिमाचल प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया इरहा स्क्रीन पर। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य सचिवालय में जीन्स और टी शर्ट पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार राज्य। तो बिहार राज्य ने ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा, राज्य सचिवालय में जीन्स और टी शर्ट पहनने पर प्रतिबंध लगा दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर आपके सामने। हाल ही में किस देश ने अपनी बैलिस्टिक मिसाइल गजनवी का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं। तो गजनवी नाम की मिसाइल जो है पाकिस्तान की है। बैलिस्टिक मिसाइल आकार में बड़ी मिसाइलें होती हैं और ये मिसाइल पाकिस्तान की है जिसका नाम है गजनवी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी के जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा खिलाड़ी जो है मेजर ध्यानचंद है, हॉकी के काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। इनके खेल, इनके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम नई दिल्ली से इन्हीं के जन्म दिवस पर, खेल दिवस पर फिट इंडिया मूवमेंट की भी शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्टेडियम से फिट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत की है? अभी मैंने आपको आंसर बता दिया इसका, इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आएगा ज़रूर, क्योंकि मुझे नहीं पता था कि अगला क्वेश्चन यही होगा और ये मैंने आपको बोलकर बताया। ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, ज़रूर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने देश में 2021-22 तक कितने अतिरिक्त सहकारी मेडिकल कॉलेजों की स्थापना करने को मंजूरी दी है? तो बताइए कितने मेडिकल कॉलेज सरकारी खुल जाएंगे 2022 तक देश में? चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 75 मेडिकल कॉलेज देश में सरकारी खुल जाएंगे 2022 तक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है इरहा स्क्रीन पर। हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने यह घोषणा की है कि आने वाले कुछ हफ्तों के लिए नासा के वैज्ञानिकों और कौन से ग्रह पर मौजूद अंतरिक्ष वैज्ञानिकों के बीच संपर्क रुक जाएगा। राइट आंसर क्या है बताइए। तो चलिए देखते हैं इसका राइट आंसर है। इसका राइट आंसर है मंगल ग्रह। तो मंगल ग्रह का जो स्थिति है पृथ्वी के विपरीत हो जाएगी, तो उस विपरीत स्थिति में होने के कारण पृथ्वी के जो भी नासा का जो सेंटर है पृथ्वी का, उसका मंगल ग्रह के वैज्ञानिक जो हैं, अंतरिक्ष यात्री जो गए हैं, उनसे कुछ हफ्तों के लिए उनका संपर्क टूट जाएगा। फिर जो मंगल ग्रह अपनी स्थिति से घूमकर वाकई बा, फिर बाद में फिर पृथ्वी के पास आ जाएगा, तो फिर से ये संपर्क स्थापित हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने कुष्ठ रोग और कौन सी बीमारी के लिए 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों की सार्वभौमिक जांच हेतु एक कार्यक्रम शुरू किया है? राइट आंसर क्या है बताइए।
चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा टीबी। तो स्वस्थ भारत के लिहाज से 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों की टीबी और कुष्ठ रोग की जांच के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया है केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने। मंत्रालय का कहना है कि बच्चे शुरुआत से अगर फिट और स्वस्थ रहेंगे तो आगे जाकर किसी भी प्रकार के रोगों की होने के खतरे कम रहेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? टीबी और कुष्ठ रोग को रोकने के लिए 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों की जांच का एक कार्यक्रम शुरू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया ये रहा स्क्रीन पर। जम्मू कश्मीर के राज्यपाल द्वारा हाल ही में राज्य में कितने विश्वविद्यालय खोले जाने की घोषणा की गई है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो जम्मू कश्मीर के राज्यपाल द्वारा हाल ही में राज्य में 50 विश्वविद्यालय खोले जाने की बात की गई है। जम्मू कश्मीर के नए राज्य बनने पर राज्यपाल के द्वारा ये घोषणा की गई है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए जम्मू कश्मीर के वर्तमान राज्यपाल कौन है, उनका नाम क्या है। मैंने आपको करंट अफेयर्स की लाइव क्लास में इसके बारे में बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये रहा स्क्रीन पर। केरल राज्य के allrounder Jalaj Saxena first class cricket में 6000 रन बनाने और कितने विकेट लेने वाले ऐसे पहले खिलाड़ी क्रिकेट बन गए हैं, भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं जो राष्ट्रीय टीम के लिए नहीं खेलते हैं। बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इन्होंने 6000 रन और 300 विकेट लेकर ये इतिहास रचा है। ये राष्ट्रीय टीम के लिए नहीं खेले हैं, फिर भी इतना आंकड़ा इन्होंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में बनाया है, जो काफ़ी ज़्यादा कहें तो प्रशंसनीय है। इससे पहले कपिल देव भी ये कारनामा कर चुके हैं और लाला अमरनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इतिहास स्क्रीन पर। हाल ही में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मॉस्को में भारतीय दूतावास के किस महापुरुष, भारतीय दूतावास में किस महापुरुष की प्रतिमा का अनावरण किया? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? महात्मा गांधी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तो महा महापुरुष श्री महात्मा गांधी जी की प्रतिमा का अनावरण मॉस्को में भारतीय दूतावास पर विदेश मंत्री श्री एस जयशंकर ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये रहा स्क्रीन पर। वनडे इंटरनेशनल में सबसे तेजी से पचास विकेट लेने वाले किस देश के स्पिनर अजंता मेंडिस ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो अजंता मेंडिस जो है श्रीलंका के स्पिनर गेंदबाज हैं, ऑप्शन नंबर सी श्रीलंका से हैं ये। अजंता मेंडिस श्रीलंका के स्पिनर गेंदबाज हैं और इन्होंने सबसे तेजी से 50 विकेट लेने का रिकॉर्ड अपने पास रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये रहा स्क्रीन पर। बारहवें इंडिया सिक्योरिटी शिखर सम्मेलन का आयोजन भारत में किस स्थान पर किया गया? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो ये सिक्योरिटी मिशन देश की सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत करने के लिए हर साल रखा जाता है और इस साल का ये जो सम्मेलन है नई दिल्ली में आयोजित हुआ। Option number B important question है, नोट कर लीजिए, आ सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है ये रहा स्क्रीन पर। भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने किस राज्य में अदरक की दो नई दो नई प्रजातियों की खोज की है? राइट आंसर क्या है बताइए।
चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नागालैंड में अदरक की दो नई प्रजातियों का खोज किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों ने नागालैंड राज्य में अदरक की दो नई प्रजातियों की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया इतिहास स्क्रीन पर। हाल ही में शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों के प्रथम सैन्य चिकित्सीय चिकित्सा सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया गया? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। ऑप्शन नंबर नई दिल्ली इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देश के जो भी सैन्य अधिकारी हैं उनके लिए चिकित्सा सम्मेलन आयोजित किया जाता है और ये जो है नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है इतिहास स्क्रीन पर। आपसे पूछा गया अगले क्वेश्चन में, किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला को राज्य के गृह विभाग ने सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम के तहत हिरासत में लिया है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जम्मू कश्मीर के ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। तो जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला को राज्य के गृह विभाग ने सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम के तहत हिरासत में लिया था, पब्लिक सेफ्टी एक्ट। तो इनको अब छोड़ दिया गया है, लेकिन क्वेश्चन पूछा जा सकता है जब जम्मू कश्मीर को 370 खत्म कर रहे थे तब ये काम हुआ था, लेकिन पूछा जा सकता है कि किसको हिरासत में लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है इतिहास स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन, तेलंगाना विधानसभा ने नल्ला माला नल्ला माला वनों में किस रासायनिक तत्व के खनन को रोकने हेतु प्रस्ताव पारित किया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो तेलंगाना विधानसभा ने नल्ला माला वनों में यूरेनियम के उत्खनन को रोकने का प्रस्ताव पारित किया है, क्योंकि खुदाई के कारण काफी गड्ढे बन रहे थे और इससे क्या है जानवरों के लिए काफी ज्यादा परेशानी हो रही थी, तो इसलिए इस खुदाई को रोकने का प्रस्ताव पारित किया है। इससे वन के ऊपर भी काफी ज्यादा एक प्रकार से कहें तो प्राकृतिक हानि भी हो रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इतिहास स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन, हाल ही में सोलोमन द्वीप समूह में किस देश के साथ अपने राजनीतिक संबंधों की समाप्ति की घोषणा की है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। सोलोमन द्वीप समूह कौन से देश के साथ में अपने राजनयिक संबंधों को समाप्त करने की बात कर रहा है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो ताइवान इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। तो सोलोमन द्वीप जो है ताइवान के साथ में अपने राजनयिक संबंधों को समाप्त करने की घोषणा कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है इतिहास स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर ने अंतिम ओडीआई खेलने के 12 साल बाद क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दिनेश मोगिया। तो दिनेश मोगिया ने ऑप्शन नंबर बी अंतिम ओडीआई खेलने के 12 साल के बाद क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। मतलब इन्होंने खेला था 12 साल पहले वनडे इंटरनेशनल, और 12 साल बाद इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की। 12 साल तक इन्होंने कोई ऐसी जानकारी नहीं दी। तो दिनेश मोगिया इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है इतिहास स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है स्क्रीन पर। ईपीएफओ ने 6 करोड़ खाता धारकों को वर्ष 2018-19 के लिए कितना प्रतिशत ब्याज दिए जाने की घोषणा की है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? आठ दशमलव छह पांच प्रतिशत। तो पीएफ पर ब्याज दर जो है 2018-19 में आठ दशमलव छह पांच प्रतिशत देने की बात कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन, डीआरडीओ द्वारा सुखोई थर्टी विमान से हवा में डीआरडीओ द्वारा सुखोई थर्टी विमान से हवा से हवा में मार करने वाली किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, इस मिसाइल का नाम है Astra. Option number B important question है, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है रहा स्क्रीन पर। रेलवे मंत्रालय द्वारा अब तक कितनी रेलगाड़ियों को हेड ऑन जनरेशन टेक्नोलॉजी में परिवर्तित किया जा चुका है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 342 रेलगाड़ियों को हेड ऑन जनरेशन टेक्नोलॉजी में परिवर्तित किया जा चुका है, अपडेटेड किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है रहा स्क्रीन पर। एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष का नाम क्या है जिन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दे दिया? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इनका नाम है ताकेहिको नाका, नाकाओ। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है रहा स्क्रीन पर। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के कितने फीसदी आरक्षण देने का फैसला किया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दस फीसदी। तो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को दस फीसदी आरक्षण देने का फैसला छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है रहा स्क्रीन पर। तो दस फीसदी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है रहा स्क्रीन पर। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संगठन तथा किस मंत्रालय ने हाल ही में एड्स के प्रसार को रोकने हेतु एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। तो ये सभी तीनों मंत्रालय मिलकर एड्स की रोकथाम के लिए व्यक्तियों को जागरूक करेंगे और एड्स से होने वाली बीमारी, एड्स जिससे होने वाली समस्या या वो बीमारी को रोकने के जो भी कारण हैं या जो सुविधाएँ हैं जिससे उन बीमारी को खत्म किया जा सके, इसके ऊपर काम करेंगे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है रहा स्क्रीन पर। भारत के किस राज्य में स्थित डंपा बाघ अभ्यारण्य को क्लाउडेड लेपर्ड के अध्ययन स्थल के रूप में चुना गया है? राइट आंसर क्या है बताइए।
चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मिजोरम। तो मिजोरम में डंपा बाग अभ्यारण्य है, वहां पर जो चीता ब्लैक एंड व्हाइट चीते जो होते हैं, जो विलुप्त होते जा रहे हैं एक प्रकार से कहें तो, उनके अध्ययन के लिए चुना गया है डंपा बाग अभ्यारण्य को, जो मिजोरम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है रहा स्क्रीन पर। भारतीय तीरंदाज कोमालिका बारी ने विश्व युवा तीरंदाजी चैंपियनशिप के रिकर्व कैडेट वर्ग में रिकर्व कैडेट वर्ग में फाइनल में किस देश की सोनोदा वाका को हराकर स्वर्ण पदक हासिल किया है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जापान। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है रहा स्क्रीन पर। भारतीय रिजर्व बैंक की बिमल जालान समिति ने संशोधित आर्थिक पूंजी नियम की हर कितने साल में समीक्षा करने की सिफारिश की है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा हर पांच साल में समीक्षा करने की बात कही है। पांच साल में समीक्षा करने से यह पता चलेगा कि देश में आर्थिक स्थिति में क्या कैसे बदलाव में पूंजी का एक प्रकार से कहें तो हाथ रहा या इसका योगदान रहा। तो भारतीय रिजर्व बैंक की बिमल जालान समिति ने संशोधित आर्थिक पूंजी नियम को पांच साल में उसकी समीक्षा ऑडिट करने का बोला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है रहा स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन, वार्षिक वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तारीख तीन महीने बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो जीएसटी जमा करने की अंतिम तारीख 30 नवंबर घोषित कर दी है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। तो वार्षिक वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी रिटर्न दाखिल करने की अंतिम तारीख तीन महीने बढ़ाकर 30 नवंबर कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है रहा स्क्रीन पर। भारतीय विदेश मंत्रालय ने हाल ही में किसको संयुक्त अरब अमीरात का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है Pawan Kapoor. Option number Pawan Kapoor B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है रहा स्क्रीन पर। भारतीय रेलवे ने शताब्दी एक्सप्रेस, तेजस एक्सप्रेस और गतिमान एक्सप्रेस में कितने फीसद किराया कम करने की योजना को लागू करने की बात कही है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा पच्चीस फीसदी। ये किराया कम इसलिए किया जा रहा है क्योंकि महंगी टिकट होने के कारण इनमें कोई टिकट ही नहीं लेता था, सारी सीटें खाली जाती थी, इससे राजस्व में अच्छा खासा घाटा होता था रेलवे को, तो उसको भरने के लिए सीट का किराया कम कर दिया, जिससे लोग सीट खरीद आ, सीट में टिकट ले सकें और इनसे भी यात्रा कर सकें, जिससे नुकसान ना हो रेलवे के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है रहा स्क्रीन पर। किस आईपीएस अधिकारी को तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2018 के लिए चुना गया है? राइट आंसर क्या है बताइए।
चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा Aparna Kumar. Option number A Aparna Kumar इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इरहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, हाल ही में आईसीसी द्वारा जारी ताजा रैंकिंग में भारत के किस गेंदबाज को सातवें स्थान पर स्थान मिला है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है Jasprit Bumrah. Option number B सही उत्तर हो जाएगा। जसप्रीत बुमराह को भारत में तेज गेंदबाज में सातवें स्थान पर स्थान मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये रहा स्क्रीन पर। हाल ही में किस देश ने जून 2020 तक देश से सभी शांति सैनिकों को वापस बुलाए जाने के लिए संयुक्त राष्ट्र को अनुरोध किया है? बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है सूडान। तो सूडान ने जो है शांति सैनिकों को वापस बुलाने की बात कही है। संयुक्त राष्ट्र संघ के पास जो भी देश सदस्य हैं, किसी भी देश में अगर किसी भी प्रकार की सैन्य व्यवस्था की ज़रूरत हो शांति के लिए या अन्य किसी काम के लिए, तो देश उसकी हेल्प करते हैं। तो सूडान बोल रहा है कि अब चीज़ें सही हो चुकी हैं तो अब उनको बुला लेना चाहिए। तो सूडान की तरफ से ये अनुरोध संयुक्त राष्ट्र के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इरहा स्क्रीन पर। किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने रोजर फेडरर के खिलाफ पहला सेट जीतने में कामयाबी हासिल करी? तीन सेट होते हैं तो पहले सेट में जीत गए, भले ओवरऑल में हार गए, लेकिन पहला सेट जो है कौन जीते हैं? राइट आंसर क्या है बताइए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर है सुमित नागल। तो सुमित नागल ऐसे पहले व्यक्ति बन गए हैं भारत के जिन्होंने पहले टेस्ट सेट में रोजर फेडरर को हरा दिया था। बाकी ओवरऑल मैच में ये हार गए थे, वो अलग बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये रहा स्क्रीन पर। रिजर्व बैंक ने केंद्र सरकार को सरप्लस फंड और डिविडेंड के रूप में कितने रुपए दिए जाने की घोषणा की है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक दशमलव सात छह लाख करोड़ रुपए। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। काफी बड़ा अमाउंट है जो रिजर्व बैंक केंद्र सरकार को सरप्लस फंड और डिविडेंड के रूप में देगा। ये जो भी आपकी इनकम होती है, जो भी आपकी सैलरी होती है, उसका कुछ भाग काट कर जमा कर लिया जाता है, जो सरप्लस या डिविडेंड के रूप में सरकार को दे दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ये रहा स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। नागर विमानन महानिदेशालय ने निम्नलिखित में से किसे वस्तु को, किस वस्तु को विमानों में ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है एप्पल का मैकबुक। तो बैटरी में हो रही समस्या और हीटिंग प्रॉब्लम के कारण अनहोनी को टालने के लिए विमान मंत्रालय ने एप्पल के मैकबुक को विमानों में ले जाने से मना कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है स्क्रीन पर। किस हॉलीवुड कलाकार के एनजीओ अर्थ अलायंस ने अमेजन वर्षा वन में लगी आग पर काबू पाने के लिए पाँच मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता की घोषणा की है? बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा।
चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लियोनार्डो डी कैप्रियो। तो लियोनार्डो डी कैप्रियो का जो एनजीओ है उसने अमेजन में लगी आग को बुझाने के लिए डोनेशन के रूप में पाँच मिलियन डॉलर की वित्तीय सहायता देने की घोषणा की है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री ने किस देश में 200 साल पुराने श्री कृष्ण मंदिर के लिए 4.2 मिलियन डॉलर की पुनर्विकास योजना का शुभारंभ किया? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है बहरीन। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा बहरीन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया इरहा स्क्रीन पर। केंद्रीय सतर्कता आयोग, केंद्रीय सतर्कता आयोग ने किस पूर्व सतर्कता आयुक्त की अध्यक्षता में बैंकिंग फ्रॉड को रोकने के लिए एक बोर्ड का गठन किया है? राइट आंसर क्या बताइए। चलिए देखते हैं इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर है आपका option T M Bhasin. Option number B सही उत्तर हो जाएगा। तो टी एम भसीन की अध्यक्षता में advisory board of banking frauds की गठन की गई है। तो बैंकों को हो रही धोखाधड़ी के मामलों में कमी करने के लिए, रोकने के लिए इस समिति का गठन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है इरहा स्क्रीन पर। हाल ही में किस आयोग के द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार अभ्रक खनन क्षेत्र में 6 से 14 वर्ष की आयु के 5000 से ज़्यादा बच्चे शिक्षा से वंचित हैं? तो बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। माइका अभ्रक की खुदाई करने के कारण, खदानों में काम करने के कारण इतने बच्चे शिक्षा प्राप्त नहीं कर पा रहे। कौन से आयोग ने ये जानकारी दी बताइए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया इरहा स्क्रीन पर। मंगल ग्रह के बाद अब वैज्ञानिक किस ग्रह पर जीवन की संभावनाओं की तलाश कर रहे हैं? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो मंगल ग्रह के बाद वैज्ञानिक जो हैं अब बृहस्पति ग्रह पर, बृहस्पति ग्रह पर जीवन की तलाश कर रहे हैं संभावनाओं की। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इरहा स्क्रीन पर। हाल ही में भारत की किस महिला डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस अर्थात डीजीपी की लंबी बीमारी के कारण मुंबई में निधन हो गया? राइट आंसर क्या बताइए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कंचन चौधरी भट्टाचार्य। तो ऑप्शन नंबर कंचन चौधरी भट्टाचार्य जी हैं जिनका हाल ही में मुंबई में लंबी बीमारी के कारण निधन हो गया। तो दोस्तों ये थे आपके लिए 50 क्वेश्चन का पार्ट नंबर 5। इससे पहले के पार्ट 4 जो मैंने बनाए हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप उससे पहले के भी क्वेश्चन सॉल्व कर लें। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ साथ आप Live class का टाइम टेबल स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। Current affairs की Live class का टाइमिंग रोज़ 9 बजे से है। आप रोज़ 9 बजे से 10:30 बजे तक Live class में आ सकते हैं। मैं रोज़ लाइव पढ़ाता हूँ 9 से 10:30 करंट अफेयर्स पर डे, तो आप रोज़ आ सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लें और दोस्तों वीडियो की लिंक को शेयर करना ना भूलें। वीडियो की लिंक को ज़रूर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा।
और अपना कमेंट ज़रूर शेयर करें कि आपको कैसा लगा वीडियो और आपके क्वेश्चन कितने सही हुए हैं। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।